बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टिव व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में आपके साथ Canal Patwari BPS जिसमें आपको 11 दिया जाएगा उसी का Complete solved past paper आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वीडियो देखने के आपको तीन फायदे होंगे। एक तो फ़ायदा पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको आइडिया हो जाएगा कि किस टाइप का एग्जामिनर मीन के पेपर पैटर्न बनाता है। फर्दर मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको साथ साथ नॉलेज भी मिलेगा। आप सभी को पता होगा कि मैं वीडियो इसी अकॉर्डिंग बनाता हूँ कि आप लोगों को सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं शेयर करता, आप लोगों को जो रिलेटेड टू इन्फॉर्मेशन मिलती जुलती होती है ना वो भी शेयर करता हूँ। तीसरा जो बेनिफिट आप लोगों को होगा कि आपने लास्ट पर सिक्योरिंग मार्क्स लाजमी बताने हैं। इससे ये होगा कि आपको अपनी कैपेबिलिटी पता चल जाएगी। तो लाजमी आपने लास्ट पर सिक्योरिंग मार्क्स बताने के कितने आपको ऑलरेडी क्वेश्चंस के आंसर आते थे। तो आपने ये वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना, इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। So guys without any further delay let's begin. तो पहला हमारा क्वेश्चन है जी, second summit of Organisation of Islamic Cooperation was held in Lahore in. तो आप सभी को पता होगा कि ओ आई सी मीन के ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, इसकी जो सेकंड मीन के समिट जो दूसरा सरबराही इजलास हुआ था ना लाहौर में, वो किस ईयर में होता है, ये क्वेश्चन में बेसिकली पूछा जा रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को ऑलरेडी इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा क्योंकि हमने ये क्वेश्चन कवर किया हुआ है 1974 में। ठीक हो गया। फर्दर आपने रिलेटेड जो जो इन्फॉर्मेशन आपने याद रखनी है, ओ आई सी कब बनी, 1969 में। इसकी जो ऑफिशियली लैंग्वेज है मीन के जिसमें इंग्लिश आ जाता है, अरबिक आ जाती है, फ्रेंच आ जाती है। इसके कितने मेंबर हैं, 57। इसकी पहली जो समिट हुई थी उसमें कितने मेंबर्स की तादाद थी, 25। फर्दर इसका क्या ऑब्जेक्टिव होता है, क्यों बनाई गई, मीन के promote to Islamic solidarity, mean के इस्लामिक यकजहती को फ़रोग देने के लिए। तो ये जितनी भी इन्फॉर्मेशन है ना आपने ये भी याद रखनी है। वैसे एक चीज़ आप सभी को पता ही होगा कि मैं ओ आई सी से रिलेटेड फर्दर और भी जो ऑर्गेनाइजेशन आ जाती हैं इन पर मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। मीन के जो जो क्वेश्चन बनते हैं ना हमने वो कवर किए हुए हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को इस क्वेश्चन का ऑलरेडी आंसर आता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the third battle of Panipat was fought between Ahmad Shah Abdali and. तो तीसरी जो पानीपत की जंग हुई थी ना वो किन के दरमियान हुई थी, बेसिकली क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। अहमद शाह अब्दाली और दूसरा कौन था, था मरहटास, ये आपने याद रखना है। ऑप्शन बी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु फाउंडेड द मदरसा दारुल उलूम। तो मदरसा दारुल उलूम के जो बानी, ये क्वेश्चन में बेसिकली पूछा जा रहा है इसके कौन बानी थे इन चार ऑप्शन में से। तो मौलाना कासिम नानौतवी, ये राइट आंसर बनता है। Option D is the right answer. Next question है, Ghulam Muhammad barrage was constructed on river. तो गुलाम मोहम्मद जो बैराज है, मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा, ये किस रिवर पर मीन के बनाया गया है, इंडस रिवर पर, दरियाए सिंध पर। आप सभी को पता है ना पाकिस्तान का जो सबसे मीन के बड़ा दरिया है वो है दरियाए सिंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mughal emperor Humayun tomb is situated in. तो हुमायूं का जो मीन के मज़ार है वो कहाँ वाक़ है, बेसिकली ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा जिन कैंडिडेट्स को नहीं पता, दिल्ली में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Magna Carta was most important, ये कई बार पास पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा क्योंकि मैंने ये क्वेश्चन आप लोगों को कवर करवाया हुआ है, बताया हुआ है कि मांगा कार्टा क्या था। ये एक charter of right granted by King John two of England in 1215 AD। तो ये बेसिकली एक एग्रीमेंट ही था जिसमें ह्यूमन राइट्स की बात की गई थी, तो ये आपने याद रखना है। तो ऑप्शन सी ही राइट आंसर बनता है इस क्वेश्चन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी पाक स्टडी से रिलेटेड है। The Constitution Assembly of Pakistan pass the objective resolution in. तो बेसिकली पहली जो आइन साज असम्बली थी ना पाकिस्तान में बनी, उसकी जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन थी वो कब पास हुई थी वो हमने ईयर बताना है। 1949 इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी पाक स्टडी से रिलेटेड पूछा गया। According to constitution of 1956 the national language of Pakistan was. तो 1956 के आइन के मुताबिक हमने बताना है कि पाकिस्तान की कौमी लैंग्वेज मीन कि किन को कहा गया था। उर्दू एंड बंगाली, ये भी हमने कवर किया हुआ है और यही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the last prime minister before the imposition of 1958 martial law was. तो उन्नीस सौ अट्ठावन में जो मार्शल लॉ इम्पोज किया गया था ना, उससे हमने पहले का प्राइम मिनिस्टर बताना है, उससे पहले कौन प्राइम मिनिस्टर था पाकिस्तान का। तो काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा जी कौन था, Feroz Khan Noon. Option A is the right answer. Next question है, Lotus Lake is located in. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पास पेपर में क्वेश्चन पूछा गया और ये Canal Patwari की पोस्ट में भी पूछा गया था। लोटस लेक ये कहाँ है, इस्लामाबाद में। Option C is the right answer. Next question है, हु वाज मोहम्मद अली बोगरा। तो मोहम्मद अली बोगरा ये कौन थे, प्राइम मिनिस्टर थे। ऑप्शन बी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी वाजा। तो महात्मा गांधी कौन था, ये डॉक्टर था, लॉयर था, इंजीनियर था, सोशियोलॉजिस्ट था। तो ये एक लॉयर था। Option B is the right answer. Next question है, the famous Badshahi Mosque located in Lahore was built by. तो जो मशहूर बादशाही मस्जिद आप सभी को पता ना लाहौर में है, ये किसने तमीर करवाई थी, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। तो राइट आंसर बनता है वो है औरंगजेब। ऑप्शन डी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who became the governor of Pakistan after Khwaja Nazimuddin. तो ख्वाजा नाजिमुद्दीन के बाद हमने बताना है पाकिस्तान का कौन सा गवर्नर ऑफ पाकिस्तान बना था, इन चार ऑप्शन में से। तो जो राइट आंसर बनता है जी वो है Ghulam Mohammad. Option B is the right answer. Next question है, which one of the following country oppose Pakistan membership of the United Nations Organization. तो क्वेश्चन में बेसिकली ये पूछा जा रहा है कि पाकिस्तान ने जब मेंबरशिप के लिए यूएन का मेंबर बनने के लिए दरख्वास्त दी थी तो सबसे पहले मीन कि किस कंट्री ने मुखालफत की थी, ये बेसिकली क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो वो हमारा जो हमसाया मुल्क है जी अफगानिस्तान, इसने बेसिकली मुखालफत की थी। Option C is the right answer. Next question है, Sardar Abdul Rab Nishtar was governor of. तो सरदार अब्दुल रब निश्तर थे, ये गवर्नर रह चुके हैं किस प्रोविंस के, ये पंजाब के रह चुके हैं जी। तो ऑप्शन ए ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ayatul Kursi is part of which Surah in Holy Quran. तो मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को पता हो गया, इस्लामिक स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चन है और बड़ा ही बेसिक सा क्वेश्चन है। तो ये सूरतुल बकरा में आयतुल कुर्सी। Option A is the right answer. Who was called Abul Bashar Sani. तो अबुल बशर सानी किस पैगंबर को कहा जाता है? तो काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को। Option A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमाज is referred to in Quran as an obligation. तो नमाज का जिक्र कुरान मजीद में कितनी बार आया है? कितनी बार आया जी? 700 मरतबा। Option C is the right answer. ये क्वेश्चन भी हमने कवर किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many total सूरा इन होली कुरान। तो कितनी टोटल सूरा है जी? 114। Option B is the right answer. थोड़ा सा मीन के कैंडिडेट्स को कन्फ्यूजन आती है कि अब टोटल सूरत तो 114 है, लेकिन इसमें मक्की कितनी है, मदनी कितनी है। देखिए मैंने जिस एंगल से मीन के इनको याद किया हुआ ना, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। देखिए आप सभी को पता है ना, सूरतुल बकरा में टोटल कितनी वर्सेज हैं? 286। ये भी क्वेश्चन कई बार पास पेपर में पूछा गया है, तो आपने ये याद रखना है, ठीक है। फर्दर देखें, अगर मैं ये लास्ट वाला दो इसमें स्किप कर देता हूँ तो 86 बचती हैं। तो 86 जो है ना, इस ये कितनी है? मीन के मक्की सूरतों की तादाद है, 86 मक्की सूरतों की तादाद है 114 में से। फर्दर अगर मैं इधर से मीन के फ्रंट वाला 6 इसको मीन के मिस कर देता हूँ, नहीं पढ़ता, तो 28 बचती हैं। तो 28 जो है ना, ये मदनी सूरतों की तादाद है, ये आपने याद रखना है, ठीक हो गया। फर्दर 28 और 86 को अगर मिलाएं तो कितने टोटल बनती हैं? 114। तो इस तरीके के साथ आप इनको याद कर लीजिएगा। मैंने तो इस ऐसे ही याद की हुई है क्योंकि वर्सेस से रिलेटेड मक्की और मदनी में और फर्दर मीन के टोटल कितनी है, तो इनसे रिलेटेड एग्जामिनर लाजमी क्वेश्चन बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मीनिंग ऑफ वही इज़। तो वही का मीनिंग आप सभी को पता ही होगा, रिवील मीन के नाजल होना, revelation. Option B is the right answer. सलात इस्तिस्का is offered on the occasion. सलात इस्तिस्का कब मीन के पढ़ी जाती है, किस मौका पर? तो जब मीन के शॉर्टेज ऑफ रेन हो तो तब ये अदा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Holy Prophet peace be upon him ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सुजेस्टेड बाय। तो आप सभी को पता है ना कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम किसने तजवीज़ किया था? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने, मीन के आपके दादा ने। Option D is the right answer. Next question है, first Ashara of Ramzan is known as. तो पहला जो रमज़ान का अशरा है आप सभी को पता है ना, वो रहमत का होता है, दूसरा मगफिरत का, तीसरा जहन्नम मीन के जहन्नम की आग से आज़ादी का। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हज़रत Muhammad peace be upon him lived with Hazrat Abdul Muttalib. Question में ये पूछा जा रहा है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास कितने साल रहे, कितनी देर रहे? तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। आप सभी को पता है ना कि छः साल के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र थी तो आपकी वालदा वफ़ात पा गई। फर्दर फिर उसके बाद दो साल आप अपने दादा के पास रहे, दो साल के बाद आपके दादा भी अल्लाह को प्यारे हो गए, तो दो साल आप अपने दादा के पास रहे थे। तो option A is the right answer. Next question है, what is the estimate age of universe. तो यूनिवर्स की एस्टिमेट एज हमने बतानी इन चार ऑप्शन में से, तो मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा, thirteen billions year. Option C is the right answer. Next question है, which is the second largest ocean after Pacific. तो पैसिफिक के बाद हमने बताना है जी कौन सा लार्जेस्ट ओशन है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको ऑलरेडी पता होगा जी कौन सा है, Atlantic Ocean. Option B is the right answer. ये जियोग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर में पूछा गया, हमने ये क्वेश्चन भी कवर किया हुआ है। The coldest place in the world is, तो वर्ल्ड की हमने कोल्डेस्ट प्लेस बतानी इन चार ऑप्शन में से, ये क्वेश्चन भी जियोग्राफी से रिलेटेड पूछा गया है, तो साइबेरिया इसका राइट आंसर बनता है। Option D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, the headquarter of European Union is at. तो यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर, ये जीके से रिलेटेड क्वेश्चन, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, तो कहाँ है जी हेडक्वार्टर? ब्रसेल्स में। Option B is the right answer. Next question है, which one out of the following is not a principal organ of the UNO. तो यूएन के आप सभी को पता है ना कितने टोटल प्रिंसिपल ऑर्गन है, सिक्स। आपको नाम भी आने चाहिए। बाकी देखिए सेक्रेटेरिएट ये भी है, जनरल असेंबली ये तो मेन ऑर्गन है, ये तो आप सभी को पता भी होगा। बाकी इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल मैं उम्मीद करता हूँ ये भी आप सभी को पता होगा, ये भी है। फर्दर जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है ना, मीन के I L O, ये नहीं है। ये तीनों तो हैं लेकिन ये फोर्थ नहीं है। अगर आपको मीन के वो जो मेन सिक्स ऑर्गन है अगर आपको पता होंगे तो फिर आप इजीली इसको चूज़ कर लेंगे, अगर आपको नहीं पता तो आप अटैम्प्ट नहीं सही कर पाएंगे। तो मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ यूएनओ से रिलेटेड भी जो जो क्वेश्चन बनते हैं, फर्दर इनके जो प्रिंसिपल ऑर्गन है उन पर भी सेपरेट सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, इनके जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो वो भी लाजमी देख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, Taka is the currency of. तो काफ़ी ये वैसे फेमस क्वेश्चन है, काफ़ी कैंडिडेट्स को पता भी होगा। तो बांग्लादेश की ये करेंसी का नाम है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pablo Picasso is considered to be a great. Pablo Picasso ये काफ़ी ज़्यादा फेमस पेंटर रह चुके हैं और इनका जो वैसे बिलोंग टू कंट्री, किस कंट्री से बिलोंग करती है, ये भी क्वेश्चन कई बार पास पेपर में पूछा गया है, तो याद रखिएगा। I think ये वैसे स्पेन के बनते हैं या फ्रांस, इन दोनों में से कोई एक, स्पेन ज़्यादा चांसेस हैं। अब थोड़ा सा मेरे से भी मीन के माइंड से स्किप हो रहा है, तो फिलहाल वो सर्च कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the capital of Australia. तो ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल ये भी मीन के जनरल नॉलेज के पार्ट में पूछा गया है, तो कौन सा कैपिटल है इन चार ऑप्शन में से? Canberra. Option C is the right answer. देखिए इलेवन स्केल की पोस्ट, तो इस बार भी मीन के चांसेस यही है कि ऐसी क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाएंगे, कोई ग्रेड सिक्सटीन जैसे आपसे भी हुआ था ना कि थॉरली एग्जामिनर चला जाता है, तो पट, Canal Patwari में नहीं जाएगा, ये मेरा आपके साथ प्रॉमिस है। और लास्ट पर आपने लाजमी सिक्योरिंग मार्क्स बताने हैं कि आपको कितने ऑलरेडी क्वेश्चन के आंसर आते थे। What does ISO stands for. तो आईएसओ आप सभी को मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा जी, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन इसका एब्रीविएशन बनता है। Option B is the right answer. Next question है, यूएनओ वाज एस्टेब्लिश्ड इन। तो यूएनओ कब बनी, मैंने इस पर वीडियो बनाई हुई है, तो काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा 1945 को। Option C is the right answer. Next question है, the secretariat of ECO Economic Cooperation Organisation is located in. तो इसका सेक्रेटेरिएट कहाँ है जी ईसीओ का? तेहरान में। तेहरान कहाँ है जी? ईरान में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जीके पार्ट में पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the capital of Saudi Arabia. Saudi Arab का capital ji Riyadh. Option A is the right answer. Next question है, the headquarter of IMF is located in. तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है जी? वाशिंगटन डीसी में। Option C is the right answer. Next question है, error in the computer program which makes it run incorrectly is known as. तो उसे बग कहा जाता है जी। Option A is the right answer. ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is an input device. तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना जी इनपुट डिवाइस कौन सी है। स्पीकर आप सभी को पता है ये आउटपुट है, माउस इनपुट है, प्रिंटर आउटपुट है, प्लॉटर्स ये भी आउटपुट है। तो इनपुट हमने बतानी है, तो माउस ही राइट आंसर बनता है।
Option B is the right answer. Next question है what does W W stands for. तो डब्ल्यू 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 आप सभी को पता होगा, world wide web. Option B is the right answer. Next question है M S PowerPoint is use to create. तो पावर पॉइंट का आप सभी को पता है ना, प्रेजेंटेशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है जी, ऑप्शन सी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, ये इंग्लिश के क्वेश्चन अब स्टार्ट होने जा रहे हैं। देखिए पेपर में आपको इंग्लिश से रिलेटेड भी क्वेश्चन लाजमी देखने को मिलेंगे और ज़्यादा रेशो ऐड की जाएगी। तो हो सकता है कि मैंने जो पैसे पास पेपर ऑब्जर्व किए हैं कि 10 से 15 क्वेश्चन भी 15-15 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इस बार भी पॉसिबिलिटी ये है कि 15 से 20 क्वेश्चन इंग्लिश इंग्लिश में क्या क्या चीज़ें पूछी जाती है मैं आपको बता चुका हूँ, जिसमें ग्रामर का पार्ट आ जाता है और वोकेबलरी का पार्ट आ जाता है। तो पहला जो क्वेश्चन है यू डैश सिंस मॉर्निंग। तो देखें ये टेंसेस से रिलेटिव इनके ग्रामर का पार्ट है, तो इसमें हमने बताना है रेस्ट आएगा, रेस्टेड आएगा, विल रेस्ट आएगा, हैव बीन रेस्टिंग आएगा। तो देखिए सिंस और फॉर आप सभी को पता है ये कौन सा सेंटेंस है जी, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। तो सिंस फॉर मीन के उसी में आता है ना, तो उसकी अगर आपको पहचान पता है तो आपको राइट आंसर पता चल चुका होगा। तो हैव बीन रेस्टिंग आएगा, you have been resting since morning. तो option D is the right answer. एक चीज़ नोट कीजिएगा, अगर आपको वीडियो से नॉलेज मिल रहा है, वीडियो की समझ आ रही है, तो आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना और कमेंट सेक्शन में आपने लाजमी फीडबैक देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाकी आप सभी को पता ना, दूसरे भी यूट्यूबर्स पास पेपर्स अपलोड करते हैं, लेकिन वो म्यूजिक लगाकर अपलोड करते हैं, मीन के अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करते। तो मेरा ये ऑब्जेक्टिव नहीं होता कि सिर्फ आपसे व्यूज़ लेना, मेरा यही ऑब्जेक्टिव होता है कि अगर मैं वीडियो को बना रहा हूँ, चाहे पास पेपर की बना रहा हूँ, तो आपको क्वेश्चन की समझ आनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। तो इसलिए लाजमी वीडियो को आपने लाइक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, I dash this exercise in an hour yesterday. तो इधर हमने बताना है जी फिनिश्ड आएगा, फिनिश आएगा, विल फिनिश आएगा, विल हैव फिनिश्ड आएगा। तो अगर हम थोड़ा सा गौर करें ना, येस्टरडे की बात हो रही है, कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ येस्टरडे देखें। येस्टरडे आप सभी को पता ना, मीन के जो गुजर चुका हो, माजी की बात हो रही है, तो माजी की बात हो रही है तो ऑफकोर्स इधर फिनिश्ड ही आएगा। तो I finished this exercise in an hour yesterday. तो option A is the right answer बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है she has dash the letter. तो देखें हैज़ हैव आप सभी को पता ना ये किस टेंस में यूज़ किया जाता है, ये परफेक्ट टेंस में, मीन के प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। तो जहां हैज़ हैव आएगा वहां थर्ड फॉर्म आएगी। तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। देखिए पोस्ट ये तो बनती नहीं, पोस्ट भी नहीं बनता, पोस्टेड बनता है। तो she has posted the letter, तो ऑप्शन सी ही राइट आंसर बनता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। शी डैश इंग्लिश नाउ, देखिए मौजूदा की बात हो रही है, तो मौजूदा आप सभी को पता है ना कि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में मीन के उसका यूज़ किया जाता है। तो इन चार ऑप्शन में से अगर आपको पहचान है प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की, तो उसमें आई एन जी आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो देखें इज स्पीकिंग आएगा, बाकी स्पीक स्पीक्स ये तो आएगा नहीं, स्पोकन भी नहीं आएगा। तो she speaking English now, option C is the right answer. मैंने आपको रीज़न बता दिया है, मौजूदा की बात हो रही है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है he is entitled dash this post, preposition आएगी जी, इंटाइटल के बाद फिक्स प्रेपोजिशन है। मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा, इंटाइटल्ड टू दिस पोस्ट।
Option C is the right answer. Next question है, we are ready to die dash our country. देखिए ये मीन के कोई दूसरा अगर तो बीमारी की वजह से होती तो फिर डाइड ऑफ आना था, तो अब ये कंट्री के लिए मरने की बात हो रही है तो डाई फार आएगा। Option C is the right answer. मैं उम्मीद करता हूँ इसमें भी आपको डिफरेंस पता होगा क्योंकि मैं बता चुका हूँ आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, you are not aware dash my difficulties. तो अवेयर के बाद ये फिक्स प्रपोजिशन है, ऑफ आएगा। ऑप्शन डी ही इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन है जी, they agree dash you in this matter. तो agree to, they agree to you in this matter, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनता है। तो रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने Canal Patwari जिसका BPS 11 है उसका पार्ट वन शेयर कर दिया। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी होने की वजह से अभी फ़िलहाल आप थोड़ा सा पेशेंट रखें, एक से दो दिनों में मैं पार्ट टू भी शेयर कर दूंगा, जिसमें अभी कुछ जियोग्राफी के भी मीन के क्वेश्चन रहते हैं, फर्दर करंट अफेयर्स से रिलेटेड भी दो तीन क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथमेटिक्स और उर्दू के क्वेश्चन रहते हैं जी, तो वो मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट सेकंड वीडियो में लाजमी शेयर कर दूंगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो से रिलेटेड अगर आपको थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला है तो आपने लाजमी कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर भी अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका लाजमी जवाब दूंगा। आखिर में यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।